श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज चार फरवरी और आज शनिवार का दिन है, साथ ही आज शनिवार चतुर्दशी है। तो दोस्तों, आज के दिन आप लोगों को एक छोटा सा उपाय करना है और ये जो उपाय है हमारे पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताया हुआ बड़ा ही कारगरी उपाय है। दोस्तों, मान्यता है कि अगर इस उपाय को कोई भी व्यक्ति पूर्ण तरीके से, पूर्ण विधिवत तरीके से करता है और पूरे विश्वास के साथ करता है तो उस व्यक्ति के घर में कभी लड़ाई झगड़े नहीं होते हैं, कभी घर में अशांति नहीं होती है। दोस्तों, ये जो उपाय है बड़ा ही कारगरी उपाय है। इस उपाय को किस प्रकार से, किस तरह से करना है, संपूर्ण जानकारी आप सभी दर्शकों को इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ ही वीडियो को लाइक कर दे और हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दे। दोस्तों, क्योंकि ये जो उपाय है बड़ा ही कारगरी उपाय है। आज शनिवार का दिन है। शनिवार का दिन जैसा कि आप सभी को पता है भगवान शनिदेव को समर्पित होता है। शनिवार के दिन भगवान शनिदेव की पूजा आराधना करने का काफ़ी विशेष महत्व माना जाता है और ये भी माना जा, माना जाता है कि अगर कोई व्यक्ति शनिवार के दिन भगवान शनिदेव को तेल चढ़ाता है या फिर तेल का दान करता है या फिर गरीब व्यक्तियों की मदद करता है, सहायता करता है ऐसा ही लोगों की, तो ये मान्यता है कि व्यक्ति को भगवान शनिदेव का वैसे भी आशीर्वाद प्राप्त होता है और उनकी जो साढ़े साती होती है वह दूर होती है। ऐसे में दोस्तों, अगर आपके ऊपर भी शनि की साढ़े साती है या फिर घर में कलह होता है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, घर में अशांति हो रही है, तो यह सब कार्य घर की नकारात्मक एनर्जी यानी कि जो भी नकारात्मक एनर्जी होती है उनकी वजह से भी होता है। कई बार दोस्तों आपने देखा होगा हमारे बड़े लोग जो होते हैं, हमारे दादा परदादा जो हैं, वो भी हमें बताते हैं कि जब हम हमारे बेड पर या फिर कुर्सी पर बिस्तर कर देते हैं तो उसके बाद ये बताया जाता है कि अगर हम बेड पर बिस्तर करने के बाद में हम स्वयं उस बेड पर नहीं सोते हैं तो उस पर अदृश्य जो शक्ति आती है भूतों की, वह आकर वहाँ पर विश्राम करती है। और कई बार आपको अपने घर में भी संकेत होता है कि हमारे घर में कुछ ऐसी कोई डरावनी चीज़ है, कोई ऐसी डरावनी शक्ति है जिसकी वजह से हमारे घर में लड़ाई झगड़े होते हैं। अगर यदि आपको भी ऐसा संकेत है तो आप लोग एक बार इस उपाय को कर कर देखिएगा। और दोस्तों, जहाँ तक जहाँ तक है हर घर में कोई ना कोई किसी ना किसी प्रकार की नकारात्मक एनर्जी होती है, तो आपको इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आज शनिवार का दिन है तो एक बार इस उपाय को करिएगा। परंतु उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखिएगा और अपने मित्र बंधुओं तक इस छोटे से वीडियो को शेयर जरूर करिएगा ताकि उन्हें भी इस उपाय का लाभ प्राप्त हो सके।
दोस्तों, आज shaniwar का दिन है तो आज की शाम आपको इस उपाय को करना है। आपको आपको लेना है छोटे छोटे तीन से चार आपको फिटकरी के टुकड़े लेने हैं। उसी के साथ ही आपको एक दो चुटकी नमक ले लेना है, या फिर जो सेंधा नमक आता है वो भी आप ले लीजिए, या फिर वो गुटकी वाला जो नमक आता है वो भी आप ले सकते हैं। उसके बाद में आपको लेनी है राई की सरसों, थोड़ी सी आपको राई की सरसों ले लेनी है चुटकी भर, और इन तीनों को एक जगह करना है। उसके बाद में आपको एक काला कपड़ा लेना है, काले कपड़े में आपको इन तीनों चीज़ों को एक जगह डाल देना है और उस काले कपड़े की पोटली बना दे। और पोटली बनाने के बाद में आपको उसे आपके घर के जिस भी हिस्से में आपको लगता है कि यहाँ पर नेगेटिव एनर्जी का वास है, यहाँ पर नकारात्मक एनर्जी का वास है, तो उस हिस्से में रख दें। वरना दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, जो बुरी शक्ति होती है वह गंदी जगहों पर वास करती हैं, कभी भी साफ सफाई वाली जगहों पर वह नहीं टिकती है। अगर आप अपने घर में साफ सफाई रखोगे, अच्छी स्वच्छता रखोगे, तो आपके घर में कभी भी गंदी शक्तियों यानी बुरी शक्तियों का निवास नहीं होगा। अगर आप अपने घर में गंदगी रखोगे तो वहाँ पर बुरी शक्तियों का निवास होता है। तो आप इस पोटली को आपके घर के टॉयलेट बाथरूम में रखते हैं, क्योंकि वहाँ पर ही नकारात्मक एनर्जी यानी कि नकारात्मक जो शक्तियाँ होती हैं उनका निवास होता है। तो वहाँ पर आप इस पोटली को रख दें। दूसरे दिन सुबह उठाकर आप किसी पीपल के नीचे जाकर रखाए या फिर अपनी इच्छा अनुसार कहीं भी इसे फेंक दे। दोस्तों, मान्यता है कि ऐसा करने से घर की जो एनर्जी होती है नेगेटिव, वह दूर हो जाती है, घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो आप इस उपाय को एक बार ज़रूर करके देखिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।